Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से प्रारंभिक शिक्षकों की बहाली से संबंधित है, यानी वन टू एट की बहाली से संबंधित है। आज यानी एक मार्च 2023 को बिहार सरकार शिक्षा विभाग द्वारा एक अधिसूचना जारी किया गया है। इस अधिसूचना को शॉर्ट में आपको बता दें कि ये छठे चरण से संबंधित है, जहां किसी वजह से काउंसलिंग नहीं हो पाया था या रद्द हो गया हो, चाहे जो भी चीज़ें हों, तो वहाँ पे फिर से काउंसलिंग का डेट निकाला गया है। यही शॉर्ट में पूरा इन्फॉर्मेशन है, पूरा कंक्लूजन यहाँ पे बात करेंगे क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ हो सकता है इसके बारे में। लेकिन थोड़ा सा चर्चा कल के बजट पे जो वीडियो हमने बनाया था, शायद आपने देखा होगा, नहीं देखा होगा तो देख लीजिएगा। और उसके बाद हमने ये चीज़ लिखा भी था कम्युनिटी में और ये पोस्ट भी डाला था जो आपके सामने दिख रहा है। थोड़ा सा कंक्लूजन बात कर लेते हैं, फिर इस वीडियो को स्टार्ट करेंगे। कुछ जो नहीं सुनना चाहते स्किप कर देंगे, थोड़ा सा आगे बढ़ा लीजिए, नहीं तो अभी थोड़ा सा सुन लीजिए। तो कल जो हमने बताया था, तो ऐसा नहीं कि पहले से हम जानते थे ये सारी चीज़ें, कुछ नहीं। जो आंकड़े था उस आंकड़े को ध्यान से समझिएगा कि बहुत सारी चीज़ें आंकड़े कहते हैं। वही चीज़ हमने आपको कंक्लूजन में बताया था। और जो कह रहे बहुत सारी चीज़ें वहाँ कमेंट में, ऐसा कुछ नहीं है ना कोई गॉड होता है ना कुछ। जो आंकड़े आपके, अभी तो किसी का कोई चर्चा ही नहीं हो पाता है। अभी कुछ मंत्री जी कहते हैं कि चौबीस तारीख को आ जाएगा, तो आदमी सुनता है, सारा चीज़ समझता है, उसके बाद कहता है कि चौबीस को आ जाएगा, लेकिन नहीं आता है। जो निमाली का चर्चा है, चाहे जिस चीज़ का भी चर्चा, तो ये जो कहा जा रहा है उसके हिसाब से भी नहीं होता है। लेकिन अगर कोई आंकड़े लिखित रूप में प्रस्तुत होते हैं तो वो आंकड़े कुछ कहते हैं, भले ही बाद में रद्द हो जाए, कुछ हो जाए, वो अलग मैटर है, लेकिन आंकड़ों को समझिएगा कि बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाता है। वही चीज़ हमने कल किया था, वही चीज़ आपके सामने भी दिख रहा होगा। यहाँ तक मैंने उतना निगेटिव नहीं कहना चाहिए था, और हमने आज मॉर्निंग के वीडियो में भी कहा था कि उतना निगेटिव हमें नहीं कहना चाहिए था। हमने यहाँ तक कह दिया था कि एक परसेंट भी आपका कार्य नहीं हुआ है। आंकड़े के देख के तो यही लग रहा है एक परसेंट भी आपका कार्य नहीं हुआ। हुआ भी वही छठा चरण का आपके सामने निकल गया है। चलिए इसे पढ़ेंगे। इसके साथ ही और भी कमेंट्स हैं वहाँ पे निगेटिव आपको करने के लिए कि आप यहाँ तक लेके चले गए, हम नहीं लेके गए हैं, वो बिहार सरकार का काम है। अभी तक वो क्या कर रहे थे वही बताएंगे, हम तो कुछ जानते नहीं। अब वो कहेंगे कि जांच वगैरह कर रहे थे, हम जानते हैं, बहाने तो बहुत सारे रहते हैं। फिलहाल इसको पढ़ेंगे, क्या कुछ लिखा गया है, क्या कुछ डेट दिया गया है। और एक और चीज़ आपको हम बता दें कि कोशिश करने, देखिए पॉजिटिव हम कर सकते हैं, आप एकजुट रहें और पॉजिटिव रहें। एस्टेट वाले को भी कहते हैं देखिए अगर इधर उधर करते हैं बहुत सारी चीज़ें सामने देखने को मिल सकता है, इसलिए एकजुटता में बहुत बल होता है। एकजुट रहें, इकट्ठे रहें और कोशिश करते रहें। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, यही हम कह सकते हैं। लेकिन सही में एकजुटता में बहुत बल होता है। रहेंगे, अब ये सोचेंगे कि हम खुल के क्या कहें, मतलब हम ये जारी कर देते हैं, वो जारी कर देते हैं, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, ये दिखा रहे वो दिखा रहे। जो दिखाने वाले कार्य हैं उनको दिखाने दीजिए ना। आप लोग एकजुट होकर कार्य कीजिएगा तो कुछ फ़ायदा होगा। ज़्यादा खुद समझ रहे हैं आप लोग, सारा चीज़ करते रहिए, लेकिन आप खुद अपनी ज़िंदगी के मालिक हैं और ये ज़िंदगी लंबी है, छोटी नहीं है कि बस आज हुए कल ख़त्म। तो थोड़ा सा सोचिए अपने भविष्य के बारे में, अपने घर वालों के बारे में और कार्य कीजिए तो पॉजिटिव एनर्जी के साथ सभी को लेके, सभी लोगों के, सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए नहीं, सभी लोगों के स्वार्थ को देखते हुए, सभी के बारे में सोचते हुए कार्य कीजिए। निश्चित रूप से सबका बहाली होगा, एक चरण होगा फिर दूसरा चरण होगा, इसी तरह से आगे के चरण होते जाएंगे। जैसे छठे चरण ये कभी समाप्त नहीं हो रहा है ना, वैसे समय आएगा कि सातवां चरण भी कभी समाप्त नहीं होगा और निश्चित रूप से आप शिक्षक बन जाएंगे। लेकिन अगर स्टार्ट करवाने ही नहीं दिए आप तो फिर तो वही होगा। फिलहाल देख लीजिए, संचिका संख्या वगैरह दिया गया है। बिहार पंचायत प्रारंभिक शिक्षक नियोजन सेवा शर्त नियमावली 2012 यथा संशोधित एवं बिहार नगर प्रारंभिक शिक्षक नियोजन, ये सारे चीज़ आलोक में वर्ष 2019-20 में प्रारंभ किए गए शिक्षक नियुक्ति की कार्रवाई के क्रम में प्रथम चक्र विभागीय अधिसूचना संख्या सिक्स टू वन दिनांक तीन सात दो हज़ार इक्कीस, द्वितीय चक्र विभागीय अधिसूचना संख्या सात पाँच पाँच दिनांक अट्ठाईस सात दो हज़ार इक्कीस, तृतीय चक्र अधिसूचना संख्या वन थ्री एट फोर दिनांक बीस बारह दो हज़ार इक्कीस एवं विशेष चक्र अधिसूचना ज्ञापांक एक एक चार दिनांक दस दो दो हज़ार बाईस में निहित निर्देश के अनुरूप संबंधित नियोजन इकाइयों द्वारा शिक्षक नियुक्ति की कार्रवाई पूर्ण की जा चुकी है। ये इन्होंने लिखा है, ये पहले का जो हुआ उसके बारे में डेट के साथ और ज्ञापांक के साथ। दो नंबर पॉइंट, उक्त सभी चक्र की प्रक्रिया पूर्ण होने के उपरांत कतिपय नियोजन इकाइयों में विभिन्न कारणों से यथा औपबंधिक मेधा सूची प्रकाशित नहीं किए जाने, अंतिम मेधा सूची प्रकाशित नहीं किए जाने, नियोजन इकाई के सचिव या अध्यक्ष के अनुपस्थित रहने या उनके असहयोग रवैये के कारण असहयोग रवैये के कारण काउंसलिंग पूर्ण रूपे अथवा आंशिक रूप से रद्द होने आदि के कारण काउंसलिंग की प्रक्रिया पूर्ण नहीं करा की जा सकी है। यानी किसी न किसी से कारण काउंसलिंग की प्रक्रिया पूर्ण नहीं हो पाया हो, वो रद्द होने के, आंशिक रूप से रद्द होने की बात हो चाहे जैसे भी हो, पूर्ण नहीं हुआ है, उस पर विभागीय स्तर पर पूर्ण समीक्षा के उपरांत यह निर्णय लिया गया कि ऐसे नियोजन इकाइयों में जहां काउंसलिंग की प्रक्रिया सफलतापूर्वक पूर्ण नहीं हो सकी है, उन नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग कराते हुए चयन की प्रक्रिया शीघ्र पूर्ण कर लिया जाए, यानी चयन की जो प्रक्रिया है वो शीघ्र ही पूर्ण कर लिया जाए। अब आगे क्या है, इन तुरंत पूर्ण कर लिया जाए। आगे मार्च तो खत्म हो ही जाएगा, चिंता मत कीजिए, मार्च में पूरा इन्होंने डेट रखा है। अब तक काउंसलिंग की प्रक्रिया पूर्ण नहीं कराए जाने वाली नियोजन इकाइयों के संबंध में यह आवश्यक होगा कि दिनांक दस तीन दो हज़ार तेईस तक नियोजन इकाइयों द्वारा तैयार मेधा सूची संबंध संबंधित जिले के एनआईसी के पोर्टल पर अपलोड कर दिया जाए। अब यहाँ पे किसी का प्रश्न था कि सर कहाँ मिलेगा, कहाँ हुआ, कहाँ नहीं, एनआईसी पे जाइए, एनआईसी पे देखते रहिए, आपको मिल जाएगा। अब आप सोचिएगा कि सारा चीज जगह का निकाल के दे दिए, तो ये हम चाहेंगे कि कोई नहीं दे। देखिए वायरल तो होगा ही, लेकिन कोई नहीं दे तो ठीक ही रहेगा, वहाँ के लोकल लोगों को जॉब मिल जाए तो अच्छी बात है। वही प्रयास करें वहाँ के लोकल लोगों को जॉब मिले। और आप भी कोशिश कीजिए कि ज़्यादा इधर उधर नहीं करें, आप अपना देखें और कार्य करते रहें। इससे क्या होगा ना, आप लोगों को जॉब मिल जाएगा। बाकी आप जानते हैं इधर उधर बहुत कुछ होता है।
अब वो आप समझ गए होंगे हिंट्स कहाँ हमने दिया है कि फिलहाल एनआईसी के पोर्टल पर अपलोड कर दिया जाए। उक्त मेधा सूची पर आपत्ति प्राप्त करने एवं आपत्ति का निराकरण के पश्चात दिनांक पंद्रह तीन यानी दस से लेके जितना कुछ करना है कर दीजिए पंद्रह से पहले, तो पंद्रह तीन दो हज़ार तेईस तक अंतिम मेधा सूची प्रकाशित करना अनिवार्य होगा। अंतिम मेधा सूची कब तक प्रकाशित करना है? पंद्रह तीन दो हज़ार तेईस तक। इस हेतु जिला शिक्षा पदाधिकारी का दायित्व तो होगा कि जिला पदाधिकारी स्तर से सभी संबंधित नियोजन इकाइयों के लिए पत्र निर्गत किया जाए, जिसमें विशेष रूप से यह उल्लेखित हो कि शिक्षक नियोजन 2019-20 में नियुक्ति हेतु प्रत्येक नियोजन इकाई के लिए यह अंतिम अवसर होगा एवं नियुक्ति की प्रक्रिया को पूर्ण नहीं करने पर इसे संवैधानिक दायित्वों का उल्लंघन मानते हुए दोषी पदाधिकारी या कर्मी तथा संबंधित जनप्रतिनिधि के विरुद्ध प्रासंगिक अधिनियम के सुसंगत धाराओं के अंतर्गत आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। यानी ये सारी चीज़ आपको करना है, नहीं तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। इससे पहले भी इस तरह का लेटर हमने देखा है, लेकिन और अच्छे तरीके से इन्होंने लिखा है, अच्छी बातें हैं। इसके आगे है, अब देख लीजिए आपका काउंसलिंग का निर्धारित स्थल वगैरह सारा चीज़ दिया गया है, डेट वगैरह सब कुछ है। नियोजन इकाइयों द्वारा मेधा सूची के अंतिम प्रकाशन के उपरांत अंतिम रूप से आयोजित होने वाली काउंसलिंग की तिथि एवं काउंसलिंग स्थल निम्न रूपेण निर्धारित किया जाता है। अब आप एक चीज़ और हमें याद आ रहा है, किसी ने कहा था कि दिसंबर तक आप स्कूल में होंगे, खोजिए अब कौन सा दिसंबर आ रहा, होली फीका नहीं जाएगा। अब तो होली निश्चित रूप से फीका गया भी और कुछ होगा भी नहीं आपका, क्लियर तरीके से करें। चलिए देखिए काउंसलिंग का स्थल क्या है, जो सातवें चरण के हैं उनसे कह रहे हैं। नियोजन इकाई का नाम है, काउंसलिंग की तिथि या काउंसलिंग के लिए निर्धारित स्थल है। तो पहला है नगर एवं प्रखंड नियोजन इकाई, नगर का और प्रखंड का कहीं छूटा हुआ है, किसी दिक्कत से नहीं हुआ है काउंसलिंग, तो उनका डेट है। अगर बात किया जाए छः से आठ के लिए, तो उनके लिए एक डेट दिया गया सत्रह तीन दो हज़ार तेईस, यानी सत्रह मार्च दो हज़ार तेईस को जिला मुख्यालय में आपको जाना होगा। छः से आठ के लिए अगर रद्द वगैरह किसी तरह से काउंसलिंग नहीं हुआ है तो आप अपने जिला मुख्यालय में जाएंगे। इसके साथ ही अगर वन टू फाइव की बात किया जाए, प्रखंड और नगर में है, वन टू फाइव भी होता है, तो वहाँ पे जाएंगे तो वो भी आपका जिला मुख्यालय में ही बनाया जाएगा, तो वहाँ आपको जाना होगा। इसके बाद पंचायत नियोजन इकाई, बहुत जगह रद्द वगैरह किसी वजह से नहीं हुआ है, तो प्रखंड मुख्यालय होगा, जिस प्रखंड का है उसी प्रखंड में, तो वर्ग एक से पाँच के लिए होता है, क्योंकि जो पंचायत नियोजन इकाई होता है वन टू फाइव के लिए होता है। इसका भी डेट दिया गया है बीस तीन दो हज़ार तेईस, यानी सत्रह को नगर और प्रखंड सिक्स टू एट के लिए, और अट्ठारह को नगर एवं प्रखंड अठारह मार्च दो हज़ार तेईस को जिला मुख्यालय में ही एक से पाँच के लिए, और पंचायत नियोजन इकाई बीस तीन बीस मार्च दो हज़ार तेईस को प्रखंड मुख्यालय में वर्ग एक से पाँच के लिए।
आगे क्या करना है इसके बाद, यानी यहाँ तक हो गया बीस तक। इसके बाद देखिए काउंसलिंग के उपरांत अगले कार्य दिवस में नियोजन इकाइयों द्वारा चयनित अभ्यर्थियों की सूची संबंधित जिला के एनआईसी के पोर्टल प्रकाशित किया जाएगा। प्रकाशित चयन सूची में अंकित चयनित अभ्यर्थियों के शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी सीटेट या बीटेट उत्तीर्णता प्रमाण पत्रों की जाँच के उपरांत दिनांक पच्चीस तीन दो हज़ार तेईस से अट्ठाईस तीन दो हज़ार तेईस की अवधि में नियोजन इकाइयों द्वारा जिला शिक्षा कार्यालय स्तर से निर्धारित स्थलों पर नियुक्ति पत्र वितरित कर वितरित किया जाएगा, यानी 28 मार्च तक ये सारी चीज़ कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद चयनित एवं नियुक्त अभ्यर्थियों के शेष सभी प्रमाण पत्रों को विभागीय पोर्टल पर अपलोड करते हुए सत्यापन का कार्य दिनांक इकतीस सात दो हज़ार तेईस तक पूर्ण किया जाएगा। किसी ने कहा था कि सर जुलाई तक चला गया, तो हम कुछ नहीं कहेंगे, बस ट्राई करते रहिए। देखिए मार्च में तो अब कुछ नहीं होगा, ये क्लियर कट सुन लीजिए, मार्च में कुछ नहीं होगा। मार्च के बाद समझिए फिर से जो हमने कहा था ना एक परसेंट आपका कार्य नहीं हुआ, फिर से कार्य कीजिए, फिर से सफलता आपको मिलेगा। और एक को हंड्रेड परसेंट में तब्दील तभी होगा आपका जब आप एकजुट रहेंगे। आप अपना फ़ायदा नहीं देखेंगे कि मेरा चलेगा कुछ भी या नहीं चलेगा, वो उतना कर रहा है, ये इतना कर रहा है, उसको इतना फ़ायदा है। तो ये फ़ायदा अगर आप देखेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। सभी अभ्यर्थियों के हित सोचते हुए, कभी आपने सोचा है कि हमने इतना बड़ा ये रखा है और यहाँ पे कभी हमने कुछ भी जारी नहीं किया, अभी तक कोई कह दे कि हम जारी करके सर को हमने इतना दे दिया, उन्होंने ये किया था, वो ऐसा ऐसा हमने कभी किया नहीं है, क्योंकि ये हो जाएगा ना कि किसी के अंडर में आ जाना, वो अभ्यर्थी के हो जाएगा। निष्पक्ष रूप से कार्य कीजिए, निष्पक्ष रूप से फ़ायदा आपको मिलेगा। फिलहाल देखिए इकतीस सात दो हज़ार तेईस तक पूर्ण किया जाएगा ऐसा कहा जा रहा है, लेकिन अप्रैल से आप कार्य कीजिए, सभी एकजुट होकर एक मंच पे आके और पॉजिटिव तरीके से कार्य कीजिए, निश्चित रूप से फ़ायदा मिलेगा। यदि काउंसलिंग की प्रक्रिया में किसी नियोजन इकाई द्वारा अनियमितता बरती जाती है तो जिला शिक्षा पदाधिकारी का यह दायित्व तो होगा कि वे 24 घंटे के अंदर जिला पदाधिकारी से सहमति प्राप्त कर काउंसलिंग रद्द करने की अनुशंसा करेंगे तथा संबंधित नियोजन इकाई के विरुद्ध आवश्यक अनुशासनिक एवं दंडात्मक कार्रवाई हेतु सक्षम प्राधिकार को अनुशंसित करेंगे। काउंसलिंग प्रक्रिया हेतु निर्गत विभागीय अधिसूचना ज्ञापक इतना दिनांक तीन सात दो हज़ार इक्कीस में उक्त के अतिरिक्त सभी प्रावधान यथावत रहेंगे। नीचे में आपको सिग्नेचर मिल जाएगा, डेट मिल जाएगा एक मार्च दो हज़ार तेईस। तो ये था आपका पूरा अपडेट। ये काउंसलिंग होने जा रहा है वो भी आपका छठे चरण का, फिर से अमृत का घड़ा पिए हुए छठा चरण आपके सामने है। जहाँ नियमावली की बात हो रही थी वहाँ लेटर निकल गया आपका छठे चरण का। हो सकता है नियमावली भी निकले और उस पर मोहर लग के बाहर भी निकले, लेकिन कोई भी फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि अभी सातवां चरण का कोई जिक्र ही नहीं होगा, क्योंकि छठा चरण समाप्त होगा, उसके बाद ही सातवां आपका आएगा। तो प्राइमरी का एक तरह से रुक गया।
अब स्टेट का फिर नेक्स्ट वीडियो में बातचीत किया जाएगा। बस एक रिक्वेस्ट है कि एकजुटता बनाए रखें। पचास साठ डिमांड तो आप लोग के पास है ही, देखिए क्या होता है आप लोग का डिमांड और क्या होता है आगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।